हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों आज की जो एप्लीकेशन है बहुत amazing होने वाली है। इस एप्लीकेशन को आपको देखना होगा, इस वीडियो को आपको देखना होगा एंड तक, तो काफ़ी इन्फॉर्मेशन यहाँ से कलेक्ट कर पाएंगे, अदरवाइज़ काफ़ी कुछ मिस कर जाएंगे। ओके दोस्तों, इस वीडियो को एंड तक देखना है आपको। और एप्लीकेशन अच्छी है, ये एप्लीकेशन आपको ईजिली प्ले स्टोर पर मिल जाएगी। ओके दोस्तों, उससे पहले अगर आपने हमारा अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा। बेल आइकन को दबाना बहुत ज़रूरी है। ओके दोस्तों, बेल आइकन दबाएंगे तभी आपको नोटिफिकेशन मिलेगी हमारे चैनल से। और comment करके बताइएगा वीडियो कैसी लगी। चलिए दोस्तों वीडियो करते हैं स्टार्ट। सबसे पहले आपको प्ले स्टोर पे जाना होगा। ये प्ले स्टोर पे ईजिली अवेलेबल हो जाएगी एप्लीकेशन। ओके दोस्तों, इस एप्लीकेशन को मैं एक बार आपको खोल के दिखा देता हूँ। ये एप्लीकेशन ये है threads के नाम से, Threads From Instagram के नाम से। ओके दोस्तों, अब मैं इस एप्लीकेशन को यहाँ पे सर्च करके बता देता हूँ आपको। दोस्तों ये एप्लीकेशन बहुत अच्छी है, आपको instagram जैसी ही फील देने वाली है। ये instagram की ही एप्लीकेशन है। अब क्या होते हैं threads? Threads दोस्तों वो चीज़ होते हैं जो आप चैटिंग वगैरह करते हैं, जो एक एक टेक्स्ट आपके जाता है उनको थ्रेड बोला जाता है। ओके दोस्तों, अब दोस्तों थ्रेड फॉर instagram क्यों बनाया गया है? तो दोस्तों आपको ये बता दूं कि ये एप्लीकेशन इसलिए बनाई गई है ताकि आप चाहते हैं कि instagram पे सिर्फ आप चैटिंग ही करना चाहते हैं तो ये एप्लीकेशन आपके लिए है। ओके दोस्तों, आप क्या कर सकते हैं, इसे इंस्टॉल करने के बाद इसे परमिशन देनी है और इसे ओपन कर लेना है। आप जैसे ही ओपन करेंगे यहाँ पे तीन चीज़ें आप कर सकते हैं। जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे मेरा कैमरा खुल चुका है। ओके दोस्तों, चलिए कैमरा को हटा देंगे अभी थोड़ी देर में। अभी एक काम करते हैं, ऑप्शन बहुत सारे हैं यहाँ पे, आप चेक कर सकते हैं। ओके दोस्तों, दोस्तों आप क्या कर सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे तीन चार चीज़ें कर सकते हैं। यानी कि आप सबसे पहले तो स्टोरी वगैरह क्रिएट कर सकते हैं। ओके दोस्तों, इस एप्लीकेशन की मदद से। ओके, और इसके अलावा यहाँ पे आप चैटिंग कर सकते हैं। चैटिंग करना चाहते हैं तो आप चैटिंग कर सकते हैं। ये चार ऑप्शन यहाँ पे देख सकते हैं आप। कैमरा अपना अगर फ्रंट ऑफ बैक कैमरा चालू करना चाहें वो कर सकते हैं। ओके दोस्तों, instagram की तरह ही इसे यूज़ कर सकते हैं, लेकिन बस इसमें ये चीज़ है, आप इसे थ्रेड की तरह यहाँ पे आपको फीड्स देखने को नहीं मिलेंगी। जैसे कि instagram पे फीड्स आती हैं वो आप यहाँ पे नहीं देख सकते। आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, अपनी स्टोरी ऐड कर सकते हैं। और ये नीचे देख रहे हैं तीन प्रोफाइल मुझे शो हो रही हैं जो कि मेरे फ्रेंड्स के हैं। ओके दोस्तों, और मैंने इन लोगों को क्लोज़ फ्रेंड में ऐड कर रखा है कि इनको मैं कैसे क्लोज़ फ्रेंड में ऐड कर सकता हूँ। इनको मैं बहुत ईजिली यहाँ पे जाके क्लोज़ फ्रेंड में ऐड कर सकता हूँ, मैं बताऊँगा आपको। ओके दोस्तों, सबसे पहले ये ऐड स्टेटस का ऑप्शन है। ओके दोस्तों, जो कि आप देख रहे हैं, मैं ऐड करना चाहूँ इस पे जाके ऐड कर सकता हूँ। ओके दोस्तों, ईजीली जो भी स्टेटस मैं लगाना चाहता हूँ। इसके अलावा यहाँ पे ऑप्शन देख रहे हैं, एक मैसेज का ऑप्शन है। मैसेज के ऑप्शन पे जाएंगे दोस्तों तो यहाँ पे इस तरीके से देख सकते हैं मैंने क्लोज़ फ्रेंड में इन लोगों को ऐड किया हुआ है। ओके दोस्तों, तो क्लोज़ फ्रेंड में ऐड किया हुआ तो ये सिर्फ यही लोग दिखाई दे रहे हैं और मैं और लोगों को क्लोज़ फ्रेंड में ऐड कर सकता हूँ नीचे से क्लिक करके।
इसके अलावा सिर्फ threads और बाकी लोगों को भी से भी आप बात करना चाहते हो, एवरी वन एल्स में जाके आप सारे लोगों को चेक कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे थ्री डॉट गिवन है, यहाँ पे देख सकते हैं choose close friend, close friend को चूज़ कर सकते हैं। नोटिफिकेशन इससे आनी चाहिए नहीं आनी चाहिए वो आप डिसाइड कर सकते हैं। कस्टमाइज़ कैमरा और थीम अगर इसकी लेना चाहें तो आप थीम भी ले सकते हैं। ट्वाइलाइट, मिडनाइट, ऑरोरा, सनराइज़ जैसी आपको चाहिए। मैं सनराइज़ कर दी तो ये सनराइज़ जैसी थीम आ गई। ओके दोस्तों, तो ये एप्लीकेशन सिर्फ threads के लिए बनाई गई है। मुझे लगता है ये एप्लीकेशन काफ़ी अच्छी है। इनकेस अगर आप instagram पे बहुत ज़्यादा चैटिंग करते हैं और टाइम टू टाइम instagram नहीं खोलना चाहते तो डायरेक्ट threads वाली एप्लीकेशन को खोल सकते हैं। ओके दोस्तों, ट्रस्टेबल है, instagram की ऐप है, तो इस ऐप को यूज़ करके ज़रूर देखिएगा, मज़ा आएगा अगर इस एप्लीकेशन को आप यूज़ करेंगे तो। ओके दोस्तों, अच्छी एप्लीकेशन है, यूज़ ज़रूर कीजिएगा। यहाँ पे जाके स्टेटस वगैरह आप ऐड करना चाहें तो वो ऐड कर सकते हैं और अपनी स्टोरी वगैरह भी क्रिएट कर सकते हैं। ओके दोस्तों, तो उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें दोस्तों। बहुत जल्द मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही amazing टिप्स, ट्रिक्स और नई नई वीडियोस के साथ। तब तक के लिए बाय दोस्तों।